काफी लंबे वक्त के बाद हॉंडा ने भारत में पेश की रेट्रो लुक बाली देश की पहली क्रूजर बाइक जी हां दोस्तो, हॉंडा की इस क्रूजर बाइक का इंतिजार काफी बलंबे वक्त से था और कंपनी ने इस क्रूजर बाइक को आखिर कार call लौन्च कर ही दिया जी हां, हम बात करें हॉंडा की नई बाइक होंडा हैनेस CB 350 की यह एक क्रूजर बाइक है और भारत में इस क्रूजर बाइक को कमपनी होंडा की बिग विंग डिलर्शिप के मातियम से बेचेगी तो आप जाना नहीं चाहोगे होंडा की इस रेट्रो लुक वाली सस्टी क्रूजर बाइक के बारे में तो company ने इस bike को दो variant पे launch किया है जिसमें DLX और DLX Pro शामिल है दोनों ही variant में आपको धेर सारे तक्निकी features दिये गए है engine की बात करें तो Honda Hynes CV 350 में आपको 348.36cc का single cylinder air cooled engine दिया गया है जो की 20BHP की power और 30Nm का peak talk उत्पन्द करता है वहीं इसका engine 5-speed के gearbox से less है light, goal instrument cluster, कई जगे पर chrome highlight, goal side indicator और गोला कार mirror दिये है जिससे ये बाइक काफी stylish लगती है इसके लाबा बाइक के fuel tank पर Honda का logo दिया गया है वहीं इसके side panel पर Hynes का खुबसूरा logo भी देखने को मिलेगा features के तोर पर देखा जाए तो Honda Hynes CV 350 में Bluetooth connectivity, battery health indicator, Honda smartphone, voice control जैसे कई सारे शांदार features देखने को मिलेंगे इसके लाबा बाइक में flat seats दी गई है पिछले हिस्ते में हाइनेस का badge चोटी गोल LED tail lights दी गई है साथी इस cruiser bike में instrument cluster को semi digital रखा गया है सुरक्षा के लिहाद से Honda Hynes CV 350 में Honda Selectable Torque Control, Dual Channel ABS दिया है Twin Shock Absorber दिया गया है कलव विकल की बात करें तो हाइनेस CV 350 कुल 6 रंगों के साथ उपलब्द रहेगी रही बात कीमत की तो भारत में हाइनेस CV 350 का भारती बाजार में कड़ा मुकाबला रॉयल इंफिल्ड, जावा और बेनेली की बाइक से होगा हमें लगता है कि होंडा की इस नई क्रूजर बाइक के बारे में जानकर आपको काफी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को फटा-फट से लाइक कर दीजिए साथी वीडियो को जादा से जादा शेयर भी करें ताकि हर किसी को पता चले होंडा की इस नई क्रूजर बाइक के बारे में तैंक्यू वेरी मच